हेलो बच्चों, आज हम क्लास एलेवेंथ मैथमेटिक्स का एक टॉपिक है functions एंड ग्राफ, ये सेकेंड चैप्टर शायद है, उसके बारे में हम बात करने जा रहे हैं। देखिए, हमने आपको जो पहला चैप्टर था एनसीईआरटी का या यूँ कहिए एलेवेंथ मैथमेटिक्स का, तो वो था आपका सेट थ्योरी का, ठीक है। वहाँ बताया गया था सेट थ्योरी में कि अगर आप एलिमेंट मान सेट में लिखते हैं और ऑर्डर चेंज कर देते हैं तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। हम जब पढ़ा चुके हैं इसको, एक बार वीडियो देख लीजिएगा। इसके बाद बताया गया कि भाई ऑर्डर पेयर में कैसे लिखेंगे, तो फिर ऑर्डर पेयर आपने लिखा, क्रमित युग्म, क्रम से लगाया उसको। फिर बहुत सारे ऑर्डर पेयर, जितने भी संभव ऑर्डर पेयर थे वो सब आपने निकाले, तो उसे कार्टेशियन प्रोडक्ट हुआ, कार्तीय गुणनफल, वो आपने निकाला। उसके बाद हम जब ऑर्डर पेयर लिख रहे थे तो हमने बताया कि उसमें एक रिलेशन होता है एलिमेंट, अगर अगर वन कॉमा टू आपने लिखा है मान लिया, तो वन टू से छोटा है। अगर वन कॉमा टू आपने एक इस प्रकार से क्रमित युग्म लिखा है तो इनमें एक संबंध होता है, एक रिलेशन होता है। तो मैंने रिलेशन बताया उसमें। इन सभी वीडियो के लिंक हम दे देंगे डिस्क्रिप्शन में, समय मिले तो देख लीजिएगा। इसके बाद हम बात करने जा रहे हैं function. देखिए function क्या होता है, जो संबंध बताया गया उसमें आपको याद हो, अगर आपने पढ़ा हो देख लीजिएगा उसको। हमने बताया था कि ये ए से बी में मान लिया कोई संबंध है तो इसके एलिमेंट मान लिया वन टू थ्री फोर है, इसके मान लिया ए बी सी डी है, ई है, तो इसके सभी एलिमेंट को डोमेन कहलाते थे, सहप्रांत। और मान लिया वन ए से जुड़ा हुआ है, वन बी से जुड़ा हुआ है, मैं रिलेशन की बात कर रहा हूँ, संबंध की बात कर रहा हूँ, मैं function की बात नहीं कर रहा हूँ, फलन की बात नहीं कर रहा हूँ। ये ध्यान रखिए, ये फलन नहीं है लेकिन ये रिलेशन है। और टू माइनस सी से जुड़ा हुआ है, थ्री जो है बी से जुड़ा हुआ है, तो इसके वो एलिमेंट जो इससे जुड़े हुए हैं, सभी एलिमेंट नहीं है, ये को डोमेन, सॉरी ये डोमेन कहलाते हैं, प्रांत कहलाते हैं। ये सभी एलिमेंट को डोमेन है और इसके वो एलिमेंट जो यहाँ पर रिलेशन बता रहे हैं, संबंध बता रहे हैं, उनको रेंज कहते हैं, परिसर कहते हैं। इसके बारे में हम बता चुके हैं, हम इसका लिंक भी दे देंगे, इसको देख लीजिएगा आप, समझ में आ जाएगा, पक्की बात, हंड्रेड परसेंट समझ में आ जाएगा। अब function बताने के पहले हम कुछ ग्राफ बताना चाहते हैं। पहले function के ग्राफ, फिर function को समझाएंगे। function का बहुत ज़्यादा डिटेल इंटरमीडिएट में है, आपके यहाँ नहीं है ज़्यादा। मैं ग्राफ समझाने जा रहा हूँ, समझने की कोशिश करिएगा। मैं कुछ ग्राफ प्लाट करूंगा, इसको मैं रब कर देता हूँ, मैं कुछ ग्राफ प्लाट करूंगा, उन्हें समझ लीजिएगा। कुछ टाइप्स ऑफ function के बारे में बात करने जा रहे हैं। टाइप्स ऑफ function, फलनों के प्रकार, टाइप्स ऑफ function.
फलनों के प्रकार। इधर के एलिमेंट डोमेन है, उधर के रेंज या कोडोमेन है, ये ध्यान रखिएगा। इधर के वो एलिमेंट जो रिलेटिव है उनके वो डोमेन है, और उधर के एलिमेंट जिनके साथ उनका संबंध है वो आपके रेंज है, ठीक है, क्योंकि यहां पर रेंज और डोमेन के बारे में हम बात करेंगे। देखिए function क्या होता है मैं नहीं समझा रहा हूं, कुछ टाइप के function है उनको समझिएगा। देखिए मान लिया एफ सच, अच्छा पहला function समझिएगा, पहला है Identity function. Identity function, function क्या होता है आपको नहीं मालूम, ठीक है। Identity function का मतलब होता है कि मान लिया आइडेंटिटी को हिंदी में कहते हैं तत्समक फलन, तत्समक फलन। अब इंग्लिश वाले इस वर्ड को ना पकड़ें क्योंकि बड़ा टफ वर्ड लगेगा उनके लिए, मत पकड़िए इसको। देखिए आइडेंटिटी का मतलब होता है कि किसी भी function का उसी के साथ संबंध। मान लिया आप y लिखेंगे fx function है और उसकी वैल्यू x हो जाए, fx बराबर x, यानी वन का संबंध वन से, टू का संबंध टू से, थ्री का संबंध थ्री से, अगर ऐसा कोई function है तो उसको हम कहते हैं तत्समक फलन या Identity function कहते हैं। बहुत डिटेल मत जाइएगा, हल्का फुल्का इसका ग्राफ आपके यहाँ है, वो मैं प्लॉट करना सिखाऊंगा। अब मैं इसका ग्राफ प्लॉट करने जा रहा हूं, देखिए ध्यान से। आप एक एक्स एक्सिस मान लीजिए, ये जो एक्स की वैल्यू रखोगे और एक्स की वैल्यू रखने पर जो मिलेगा वो क्या मिलेगा, एफ एक्स मिलेगा। एक्स की वैल्यू रखने पर जो मिलेगा वो वाई मिलेगा, यानी कि एफ एक्स मिलेगा। तो मैं यहां वाई लिख दूं या यहां एफ एक्स लिख दूं, बात बराबर है, ठीक है। देखिए अगर मैं एक्स को जीरो करता हूं, मैं मान ला एक एक्स और वाई, वाई बोले तो एफ एक्स, मैं एक्स की कुछ वैल्यूज रखता हूं। अगर मैं एक्स को रखूंगा जीरो तो वाई जीरो आएगा। आपको ग्राफ प्लाट करना आता है, तो ये पॉइंट आपको मिल गया जीरो। एक्स रखा हमने वन तो वाई भी वन आएगा। तो जब एक्स मान लें, इसको मान लें zero one two three four five, one two three four, minus one minus two minus three minus one minus two, ऐसे कर सकते हैं। एक्स को वन रखेंगे तो वाई वन आएगा, यहां कहीं हम आएंगे। एक्स को टू रखेंगे तो वाई भी टू आएगा। एक्स को टू रखा तो वाई भी टू आएगा। एक्स को थ्री रखा वाई भी थ्री आएगा। एक्स को थ्री रखेंगे वाई भी थ्री आएगा। ये बहुत छोटे क्लास में आप खींचना जानते हैं। एक्स को माइनस वन रखेंगे वाई भी माइनस वन आएगा। एक्स को माइनस टू रखेंगे वाई भी माइनस टू आएगा। तो माइनस वन का माइनस वन यहां आएंगे, यहां आएंगे। तो इस प्रकार से आपको एक ग्राफ प्लाट होगा, ठीक है। जब एक्स वन तो वाई वन, यानी यहां पर हम पहुंचेंगे ऐसे। एक्स टू तो वाई टू, यहां कहीं पहुंचेंगे हम ऐसे। ये टू हो गया, ये वन हो गया, ये टू हो गया। एक्स थ्री तो वाई थ्री, यहां कहीं हम पहुंचेंगे, ये थ्री हो गया। एक्स माइनस वन तो वाई माइनस वन, यहां कहीं पहुंचेंगे। एक्स माइनस टू तो वाई माइनस टू, यहां कहीं पहुंचेंगे। तो इस प्रकार से ग्राफ प्लाट होता है, इसको हम कहते हैं Identity function. ठीक है, अब देखो x का मान रखते हो और y मिलता है। अभी हम रिलेशन बता रहे थे, हम बता रहे हैं function नहीं है, मैं रिलेशन के बारे में बात कर रहा हूं, तो रिलेशन से ही हल्का फुल्का function समझिएगा। इधर आप x का मान रख रहे हो और इधर जो मिल रहा है वो fx मिल रहा है। आप x को क्या रख रहे हो, कुछ भी रख सकते हो, one two three four minus one minus two कुछ भी रख दीजिएगा, और y भी कुछ भी मिल जाएगा वन टू थ्री फोर। तो जितने भी रियल नंबर हैं वो आप यहां रख सकते हो और वहां आपको रियल नंबर मिलेंगे। तो इसका डोमेन क्या होगा, डोमेन मतलब प्रांत, वो रियल नंबर होगा, और रेंज क्या होगा, वो भी रियल नंबर होगा। तो ये आपका Identity function हुआ, जिसको कि तत्समक फलन कहा जाता है। ठीक है, जब हम function बताएंगे तब इसको समझिएगा function क्या होता है। अभी फिलहाल ग्राफ के बारे में बात कर रहे हैं, आप ये दिमाग ना लगाओ function क्या है। एक y बराबर x है और x का मान रखने पर y निकल रहा है और इसको हम ग्राफ प्लॉट कर रहे हैं, ये समझ लीजिएगा। ठीक, ये आपका हो गया जाकर के Identity function. दूसरा function देखिए क्या होता है। दूसरा है constant function. constant function जिसको कि अचर फलन कहते हैं, constant function. दूसरा है constant function जिसको कि हिंदी में कहते हैं अचर फलन। अब कांस्टेंट का मतलब जिसकी वैल्यू चेंज ना हो। अगर मैं कहूं कि y जिसको कि नाम देते हो fx बराबर c, तो यानी कि x, ये x होता है ना, x कुछ भी आप रखें y हमेशा क्या मिलेगा, c मिलेगा। अगर मैं इसका ग्राफ खींचूं, ये x ये y, देखिए y क्या है, मान लीजिए ये y की वैल्यू है c, x को वन रखा y c, x को टू रखा y c, x को थ्री रखा y c, तो आपको एक पैरेलल लाइन मिल जाएगी x की, और ये दूरी हमेशा क्या रहेगी, c रहेगी। ये constant function है। ठीक है, अब इसका डोमेन क्या होगा, डोमेन बोले तो x का मान, आप x को कुछ भी रख रहे हैं zero one two three four minus one minus two, तो डोमेन क्या होगा इसका, इसका जो डोमेन होगा वो ऑल द रियल नंबर होगा। रेंज क्या होगा, रेंज बोले तो x का मान रखने पर y का मान जो आ रहा है, y तो हमेशा c आ रहा है, तो रेंज जो इसकी होगी वो c होगी।
हमेशा सी रहेगी, जो भी वैल्यू हो। अगर माइनस सी होता, अगर मान लेते यह यहाँ प्लस माइनस होता तो माइनस के लिए इधर हम ग्राफ प्लाट कर देते, ये नीचे माइनस सी हो जाता अगर होता तो, प्लस में ऊपर का पार्ट, माइनस में नीचे का पार्ट, लेकिन कांस्टेंट रहता है हमेशा। तो ये दूसरा function है constant function. तीसरा है polynomial function. देखिए हिंदी में हम बता तो रहे हैं, लेकिन जब आप बड़े क्लास में जाओगे, अब आप कहेंगे साहब इससे बड़ा क्या होगा, अरे इसके बाद बहुत बड़ा क्लास आएगा, तो वहां पर आपको थोड़ा सा इंग्लिश वर्ड ही यूज करते, करते हैं टीचर। तीसरा है polynomial function. Polynomial function बहुपद फलन, बहुपद function को तो फलन कहते हैं। देखिए बहुपद किस प्रकार का होता है, आपने पढ़ा है a zero plus a one x plus a two x square up to a n x to power n. अगर ऐसा कोई function है तो उसको हम कहते हैं polynomial function. अब उसका ग्राफ कैसे प्लॉट करें भाई, ग्राफ प्लॉट करना इसमें कुछ पक्का नहीं है कि कैसा ग्राफ प्लॉट होगा, ये डिपेंड करता है कि वो पॉलिनोमियल किस प्रकार का है, उस प्रकार से ग्राफ आपको मिलेगा। जैसे मैं एक एग्जांपल ले लेता हूं इसका। हाँ, x की डिग्री हमेशा नेचुरल नंबर होगी, ध्यान रखिएगा, मतलब वन टू थ्री फोर हो सकती है। x का मान कभी माइनस में नहीं आएगा कि x की डिग्री माइनस में हो जाए या अंडर रूट x हो जाए, ऐसा नहीं होगा। देखिए मैं एक एग्जाम्पल लेता हूं, इसका एक एग्जाम्पल लेता हूं वन, जिसको कि y लिखते हैं, y बराबर एफ एक्स लिखते हैं। मैं एक्स स्क्वायर लिख रहा हूं, अब मैं x का मान रख रहा हूं और y निकाल रहा हूं। एक रफली वैल्यू है, ऐसा नहीं कि x हमेशा एग्जैक्ट वैल्यू आएगी, क्योंकि कोई ग्राफ में हमारे पास ग्राफ तो है नहीं, ग्राफ शीट कि जहां पर पॉइंट हो वहीं पर लोकेट करें, एक आइडिया से लोकेट हम कर रहे हैं। देखिए ध्यान से, अगर हम यहां पर x का मान रखें और यहां पर y का मान निकालें, x का मान रखते हैं और y निकालते हैं, चार छह वैल्यू निकाल के दिखा देंगे, वो अपने आप निकल आएगा। <coughs> X को रखा जीरो, y आया, ये x है, ये y है, x रखा जीरो, y आया जीरो, कौन सा पॉइंट, ये x axis है, ये y axis है, जीरो यहां पर आ गया, ठीक है। X रखा आपने वन, तो x को वन रखेंगे तो वन का स्क्वायर y वन आएगा, यहां कहीं आ जाएंगे, x y भी वन आएगा। X रखेंगे टू, टू रखिए तो y की वैल्यू क्या आएगी फोर, तो y four आ जाएगा। X रखेंगे थ्री तो y nine आ जाएगा। X रखेंगे फोर, y sixteen आ जाएगा, स्क्वायर करेंगे ना। X रखेंगे माइनस वन तो माइनस वन का स्क्वायर करोगे तो फिर वन आ जाएगा। एक्स रखेंगे टू माइनस का तो ये फोर आ जाएगा, माइनस का थ्री तो नाइन आ जाएगा। तो आप क्या देख रहे हैं, एक्स को प्लस में रखो तब भी वाई पॉजिटिव, इस प्रकार से ऐसे, और एक्स को माइनस रखो तब भी वाई पॉजिटिव। तो इस प्रकार से ग्राफ बनता है आपका ये, ठीक, वाई है यानी ये एफ एक्स है आपका। तो ये आपका ग्राफ यहां पर हुआ। अब जरा समझिएगा यहां पर इसमें डोमेन क्या है, रेंज क्या है। देखिए ये आप जब आगे पढ़ेंगे तो उसमें एक कॉन्सेप्ट आएगा पैराबोला, उसका कॉन्सेप्ट यहाँ पर है। देखिए यहाँ x का मान तो कुछ भी आप रख सकते हैं, तो जो डोमेन यहाँ पर आएगा वो ऑल द रियल नंबर होगा। लेकिन रेंज में क्या हो रहा है, रेंज में आने को तो कुछ भी आ सकता है, लेकिन हमेशा पॉजिटिव आएगा क्योंकि आप उसका स्क्वायर कर रहे हैं। तो अगर रेंज हम बात करेंगे जिसको परिसर कहते हैं, वो हमेशा पॉजिटिव रियल नंबर होगा। तो इसका कोई एक लुक नहीं होता कि भाई ये ऐसा ही बनेगा, ये डिपेंड करता है कि आपको कैसा बहुपद दिया हुआ है, कैसा पॉलिनोमियल दिया हुआ है। जैसे एक और एग्जाम्पल इसका हम लेते हैं, मान लिया एफ एक्स बराबर एक्स क्यूब ले रहे हैं, ये polynomial function है, इनके ग्राफ ज़्यादा एग्जाम में नहीं आते हैं, लेकिन कभी-कभी क्लिक करते हैं तो उसको आपको ध्यान देना पड़ेगा। जैसे दूसरा एक इसका एक एग्जाम्पल ले लेते हैं जिसको कि y लिखते हैं एफ एक्स बराबर एक्स क्यूब, क्यूबिक function है, तीन डिग्री का है। अब मैं x की वैल्यू रखूंगा और y की करस्पॉन्डिंग वैल्यू निकालता हूं। देखिए हमने ऐसे रफली वैल्यू रख ली, ऐसे वैल्यू रख ली, x रखेंगे उसके करस्पॉन्डिंग y हम निकालते हैं। देखिए अगर x को रखें जीरो तो y क्या आएगा, जीरो, क्यूब होना ध्यान रखिएगा। x रखेंगे वन तो वन का क्यूब वन, x रखेंगे टू, टू का क्यूब एट, x को थ्री इसका ट्वेंटी सेवन, x को फोर, x को माइनस वन रख दो तो माइनस वन का cube minus one, minus two का cube minus eight, minus three का क्यूब माइनस ट्वेंटी सेवन। तो अगर इसका हम ग्राफ प्लॉट करते हैं तो जरा देखिए कैसे प्लॉट करेंगे। ये आपका एक्स एक्सिस है, ये आपका वाई एक्सिस है। बहुत एग्जैक्ट ग्राफ पेपर पे नहीं बनाना है कि आप ग्राफ पेपर लीजिए और एग्जैक्ट उसको लोकेट करिए, लोकेट कर सकते हैं, सो फार सो गुड, अच्छी बात है। देखिए जीरो जीरो ये पॉइंट आ गया, वन कामा वन, एक्स को वन रखा वाई वन आ गया, टू कामा एट, देखिए एक्स तो धीरे धीरे बढ़ रहा है लेकिन वाई क्यूब में आ रहा है, तो ये बहुत स्पीड से ये ग्राफ ऊपर की ओर जाएगा, ऐसे ग्राफ बनेगा ये। और जब माइनस में रख रहे हो तो y माइनस आ रहा है, तो ऐसे ग्राफ बनेगा इस प्रकार से। तो ये आपका एफ एक्स बराबर एक्स क्यूब का ग्राफ है।
अगर हम डोमेन रेंज के बारे में बात करें तो पॉजिटिव भी, डोमेन में पॉजिटिव वैल्यू भी हो सकती है जो एक्स का मान आप रख रहे हैं, और निगेटिव भी हो सकती है, और जो रेंज है वो भी पॉजिटिव निगेटिव कुछ भी हो सकती है। जिसका जो डोमेन होगा वो आर होगा और जो रेंज होगी वो भी आपकी आर होगी। All the real numbers positive भी हो सकते हैं, वो निगेटिव हो सकते हैं। अगला एक है रेशनल function, परिमेय फलन कहते हैं इसको, रेशनल function. ये नंबर फोर होगा, रेशनल function, परिमेय फलन कहते हैं इसको हिंदी में, परिमेय फलन। जरा इस रेशनल वर्ड को पकड़िएगा, आपने परिमेय संख्या पढ़ी है, रेशनल नंबर पढ़े हैं कि ऐसे थ्री अपान टू लिखा जाएगा तो रेशनल नंबर होते हैं, ऊपर भी पूर्णांक हो नीचे भी पूर्णांक हो, ठीक है, नीचे जीरो नहीं होना चाहिए। तो इसका मतलब ये हुआ, यहां तो function आ गया, तो ऊपर भी एक पॉलिनॉमियल हो एफ एक्स और नीचे भी एक पॉलिनॉमियल हो जी एक्स, और इसका नाम रख दो, कुछ भी रख दो, एच एक्स रख दो। तो function अपान function अगर आप करते हैं तो इसको रेशनल function कहते हैं। और यहां शर्त एक है कि जो डिनोमिनेटर में function है वो जीरो नहीं होना चाहिए, क्योंकि डिनोमिनेटर में जीरो होने से क्या होता है, वैल्यू इनफाइनाइट हो जाती है जो कि अनडिफाइंड होती है, ठीक है। इसका ग्राफ कुछ पक्का नहीं होता है, ये डिपेंड करता है। जैसे मान लिया एक एग्जाम्पल हमने लिया, हमने आपसे कहा एक्स स्क्वायर प्लस वन, ये है पॉलिनॉमियल, और अपान एक्स क्यूब प्लस सेवन, और इसका नाम आपने एफ एक्स रख दिया। अब ये भी रेशनल, ये भी आपका पॉलिनॉमियल है, ये भी पॉलिनॉमियल है, लेकिन एग्जैक्ट वैल्यू आप इसकी नहीं निकाल सकते। ये डिपेंड करता है कि वैल्यू टू वैल्यू, यहाँ वैल्यू रख के निकालेंगे, जीरो वन टू थ्री फोर आकार के प्लॉट करेंगे, ठीक है। तो इसका कोई एक पर्टिकुलर ग्राफ नहीं होता है, ये एक्स की वैल्यू पर जैसा function होगा उस प्रकार से इसको प्लॉट करेंगे, ठीक है। इसके बाद आता है modulus function. अब जरा कॉम्प्लिकेटेड function आएंगे, उनके नाम भी अजीब अजीब हैं, बड़े भूत टाइप के उनके नाम हैं, उन्हें ध्यान से समझिएगा। modulus function होता है, मापांक फलन कहा जाता है। फिफ्थ नंबर है modulus function. Modulus function इसको हिंदी में कहते हैं मापांक फलन। जरा देखिए मॉडुलस का मतलब क्या होता है। देखिए मॉड को मॉड एक्स लिखते हैं और इसको दे दीजिए नाम y दे दीजिए, या इसका नाम क्या दे दीजिए, एफ एक्स दे दीजिएगा। इस मॉड का मतलब होता है ये निगेटिव नहीं होता है, ये पॉजिटिव होता है। इसको डिफाइंड कैसे किया जाता है, देखिए इसकी वैल्यू x होगी अगर f x is greater or equal to zero, अगर x का मान जीरो या उससे बड़ा है तो x होगी, और अगर x की वैल्यू लेस देन जीरो है, जीरो से छोटी है यानी कि निगेटिव है, तो इसको हम माइनस एक्स लिखेंगे। अब आप कहेंगे साहब ये तो अभी आप बता रहे थे कि माइनस नहीं हो सकता, आप करो माइनस एक्स लिखेंगे। देखिए जैसे फाइव का मॉड निकालना है तो फाइव का मॉड क्या होगा, फाइव, क्योंकि फाइव पॉजिटिव है। अगर माइनस फाइव का मॉड निकालना है तो हमने क्या कहा माइनस, और एक्स यहां पर क्या है माइनस, तो ये वैल्यू फिर क्या आ जाएगी फाइव, तो आएगा पॉजिटिव ही, लेकिन यहां प्लस नहीं लिख सकते, ध्यान रखिएगा। मॉडुलस का मतलब होता है विदाउट एनी साइन, वहां साइन नहीं होना चाहिए, तो यही प्लस नहीं लिखा जाएगा, वो अंडरस्टूड है कि प्लस होता है। इसका ग्राफ कैसे खींचेंगे, देखिए ध्यान से। अगर मैं ग्राफ खींचता हूं, एक रफली ग्राफ बताता हूं, ये x की वैल्यू है और ये y यानी इसको हम एफ एक्स कह सकते हैं। देखिए अगर x को हम रखेंगे जीरो, जीरो यहां पर आएगा तो y जीरो आएगा, x रखेंगे वन तो y भी वन आएगा, x रखेंगे टू, y भी टू आएगा, तो इधर ये ग्राफ सीधे ऐसे चला जाएगा। अगर x को माइनस वन रखते हैं आप तो y फिर पॉजिटिव आएगा, क्योंकि y तो पॉजिटिव आना है, तो इधर ये इस प्रकार से ग्राफ बनेगा। ये modulus function का ग्राफ होता है, ठीक है। अब अगर इसके डोमेन के बारे में बात करें, डोमेन बोले तो x की वैल्यू, तो x की वैल्यू तो कुछ भी रख सकते हैं, तो इसका डोमेन क्या होगा, सभी रियल नंबर, लेकिन इसका रेंज क्या होगा, केवल पॉजिटिव रियल नंबर, क्योंकि इसमें नेगेटिव नहीं आता है। तो ये आपका ये डेफिनेशन ध्यान रखिएगा, क्योंकि जो इंटीग्रल और टॉपिक पढ़ाए जाएंगे मॉड के, तो ये मॉड को खोलने का तरीका होता है। तो ये आपका होगा modulus function. अगला देखिए Signum Function, नेक्स्ट है सिक्स नंबर शायद है, Signum Function. Signum function इसको चिन्ह फलन कहते हैं, चिन्ह फलन। जरा ध्यान से समझिएगा, इसका ग्राफ बहुत खतरनाक तो नहीं है, इसका डेफिनेशन समझिएगा। अगर मॉड एक्स अपान एक्स लिखते हैं, इसका नाम होता है Signum Function एफ एक्स बोले तो वाई। जरा इसको समझिएगा, इसकी डेफिनेशन क्या होती है। जब मॉड को खोलेंगे, अगर x ग्रेटर देन जीरो है x zero से बड़ा है तो कुछ भी वैल्यू हो सकती है, one two three four five. तो यहाँ वन रखोगे अपान में वन आएगा, कट के बना जाएगा। यहाँ टू रखोगे अपान में टू आएगा, कट के बना जाएगा, तो ये हमेशा वन रहता है, ठीक है। और अगर x लेस देन जीरो करोगे, निगेटिव, आपने माइनस फाइव रखा, तो समझिएगा ये यहां रखा माइनस फाइव, तो ये तो हो गया प्लस फाइव, लेकिन नीचे क्या है, नीचे तो मॉड है नहीं, नीचे हो जाएगा माइनस फाइव। भाई अगर आपने x की वैल्यू माइनस फाइव रखा, minus five upon minus five, तो ऊपर फाइव नीचे माइनस फाइव, वैल्यू क्या आ गई माइनस वन। अगर आपने माइनस टू रखा, लेस देन जीरो के बारे में बात हो रही है, तो ये minus two mod upon minus two, तो two upon minus two value क्या हो गई माइनस वन। तो लेस देन जीरो हमेशा क्या होगा माइनस वन, और इक्वल टू के जीरो में इसकी वैल्यू जीरो होती है। तो ये Signum Function है, याद रखिएगा। अगर x ग्रेटर देन जीरो है ये वन होगा, x लेस देन जीरो है ये जीरो होगा, x सॉरी माइनस वन होगा, और x इक्वल टू जीरो में जीरो होगा। इसका ग्राफ थोड़ा टेक्निकल है, जरा समझिएगा। ये x की वैल्यू है, ये y बोले तो fx की वैल्यू है। देखो जब मैंने ग्रेटर देन जीरो किया, जरा समझिए, पहले जीरो किया, जब x को जीरो किया तो y जीरो आ गया, यानी यहां पर हम पहुंच गए, ये पॉइंट मिला। X को रख, जब हमने जीरो से बड़ी वैल्यू रखी, जीरो से बड़ी वैल्यू का मतलब क्या होता है, zero point zero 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 one कुछ भी रखे तो वन ही आना है, यानी x को कुछ भी आप यहां रखिए, y हमेशा क्या आना है, वन आना है। लेकिन x को जीरो नहीं रख सकते हैं, और x जीरो कहां पर होता है, y एक्सिस पर। तो मान लिया ये वन यहां पर है, ये क्या है, ये वन है, तो ये वाला पॉइंट छोड़ना पड़ेगा। यहां सर्कल बना दिया, सर्कल ये शो करता है कि ये पॉइंट आपने छोड़ दिया है, जीरो, x बराबर जीरो छोड़ दिया है, इसके बाद कुछ भी वैल्यू हो सकती है, ये ग्राफ मिलेगा। समझ में आ रही बात? अब अगर यहां y माइनस वन है मान लिया, जब x लेस देन जीरो करेंगे, इक्वल टू जीरो नहीं है, इक्वल टू जीरो x कहां पर होता है, y एक्सिस पर, तो y एक्सिस का पॉइंट छोड़ दीजिए, यानी ये सर्कल बनेगा। अगर आप इस प्रकार से डार्क लाइन कर देते हैं, डार्क सर्कल, इसका मतलब ये पॉइंट आप ले रहे हैं, और अगर आप एक सर्कल बना देते हैं हॉलो टाइप का, यानी ये पॉइंट आप छोड़ रहे हैं, तो ये हमेशा माइनस वन ही रहेगा। एक्स जितना आप निगेटिव रखिए हमेशा ये वाई माइनस वन होगा। ये आपका Signum Function है, जिसको चिन्ह फलन कहते हैं। अब एक खतरनाक टाइप का डायग्राम है, Greatest integer Function. ये बहुत दिक्कत करता है हमेशा, greatest integer function, greatest integer function, greatest integer function, महत्तम पूर्णांक फलन कहते हैं, महत्तम पूर्णांक फलन। जरा समझिएगा इसको लिखा कैसे जाता है। ग्रेटेस्ट, इसको कहा जाएगा ग्रेटेस्ट इंटीजर। अगर मैं ग्रेट, ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स बताता हूं, एफ एक्स बराबर एक्स लिखता हूं, इस प्रकार से ब्रैकेट लगा करके ऐसे लिखा जाता है। तो इसकी जो डेफिनेशन होती है, होता है ग्रेटेस्ट इंटीजर, इसकी जो डेफिनेशन लिखी जाती है वो लिखा जाता है ग्रेटेस्ट इंटीजर लेस और इक्वल टू एक्स। जरा समझने की कोशिश करिएगा, थोड़ा टेक्निकल है। मैं एक नंबर लाइन बनाता हूं, उसे समझाने की कोशिश करूंगा। ये ज़ीरो है, ये वन है, ये टू है, ये थ्री है, ये माइनस वन है, ये माइनस टू है। अगर आपने ग्रेटेस्ट इंटीजर टू निकाला तब तो टू ही वैल्यू हो जाएगी, ठीक है। अगर आपने थ्री निकाला तो थ्री वैल्यू ही हो जाएगी। अगर माइनस वन निकाला तो माइनस वन ही हो जाएगी। अगर माइनस टू निकाला तो माइनस टू हो जाएगी। लेकिन अगर आपने टू पॉइंट वन निकाला, जरा समझिएगा टू पॉइंट वन कहाँ पे आप होंगे, टू पॉइंट वन आप यहाँ पे होंगे, ठीक है। और ये कहा, क्या कहा गया कि वो इंटीजर जो सबसे बड़ा हो या इसके बराबर, इससे छोटा हो लेकिन इसके जस्ट पहले इंटीजर क्या आएगा, टू, इसके पहले वन, इसके पहले जीरो, तो इसके पहले जितने भी इंटीजर हैं उसमें से सबसे बड़ा कौन है, वो टू है। तो टू पॉइंट वन की वैल्यू क्या होगी, टू। अगर मैं कहूं ग्रेटेस्ट इंटीजर टू पॉइंट टू तो क्या होगी, टू। अगर मैं कहूं इंटीजर टू पॉइंट नाइन तो क्या होगी, टू। अगर मैं कहूं इंटीजर थ्री पॉइंट वन तो क्या होगी, थ्री, क्योंकि थ्री पॉइंट वन यहां पर पॉइंट आएगा और इसके पहले कौन सा इंटीजर है जो सबसे बड़ा है, वो थ्री है, ठीक है। अगर मैं कहूं कि इंटीजर माइनस वन पॉइंट टू, तो पहले तो माइनस वन पॉइंट टू है कहां पर, हम माइनस वन पॉइंट टू हम यहां पर हैं, इसके पहले कौन सा इंटीजर है, माइनस टू, तो यहां क्या लिखा जाएगा, माइनस का टू, क्योंकि इसके पहले माइनस थ्री आएगा, फिर इसे माइनस फोर आएगा, उनमें सबसे बड़ा कौन होगा, माइनस टू। तो ये ग्रेटेस्ट इंटीजर का कंसेप्ट होता है। अब इसको ग्राफ में कैसे प्लॉट करते हैं इसको समझने की कोशिश करिए, थोड़ा टेक्निकल है, ध्यान रखिएगा। देखिए ग्रेटेस्ट इंटीजर का ग्राफ कैसे बनता है, सबसे खतरनाक टाइप का ग्राफ इसका माना जाता है। देखिए बनाने की मैं कोशिश करूंगा, बन गया तो ठीक, क्योंकि अगर आपके पास ग्राफ पेपर होगा तो ज़्यादा अच्छी तरीके से उसको बनाया जा सकता है। देखिए हमने क्या किया, पहले एक्स एक्सिस खींच दिया, वो ध्यान समझिएगा, फिर वाई एक्सिस खींच दिया, ठीक है। अब हम करेंगे क्या, एक्स की वैल्यू वन टू थ्री फोर, ये कुछ एक्सिस और बना दीजिए अपनी जानकारी के लिए। ये वन इस प्रकार से, ये टू इस प्रकार से, ये थ्री इस प्रकार से, ये फोर इस प्रकार से, एक समान दूरी बनाइएगा। अब चूंकि यहाँ कोई नाप तौल तो है नहीं, ये माइनस वन, एक्स की माइनस वन वैल्यू करेंगे तो ये आएगा, ये माइनस टू, ये माइनस थ्री, ये माइनस फोर। समझिएगा, ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है। अब जरा graphs भाई देखिए, एक्स को मैंने क्या रखा, जीरो, भाई नंबर लाइन खींच लीजिएगा अपनी जानकारी के लिए, zero one two minus one minus two. जब एक्स को रखोगे जीरो तो वाई क्या आएगा, जीरो, यानी इस पॉइंट पे हम आ गए, ठीक है। एक्स रखा हमने जीरो पॉइंट वन, बोले तो यहां पर कहीं, वाई क्या होगा, उसके पहले का नंबर, यानी तभी आप जीरो ही रहेंगे। एक्स रखा जीरो पॉइंट टू, तब भी आप जीरो रहेंगे। देखिए वन तक आप जब पहुंचेंगे तो वन तक आप जीरो ही रहेंगे यहां पर, लेकिन जैसे ही वन पे पहुंचा, जैसे वन पे आप मतलब point nine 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 तक पहुंच गए एक्स, लेकिन जैसे वन पे पहुंचा वैसे इस वन को इसने छोड़ दिया, इस वाले पॉइंट को छोड़ दिया, ये कहां पहुंच गया, ये वाई वन पे पहुंच गया। यहां पे वाई वन है, ये वन है, ये वाई टू है, ये वाई थ्री है, ये वाई फोर है, यहां पहुंच गए हम, ठीक है। यानी जैसे हमने वन रखा, वैल्यू क्या आ गई, वन, यानी आपने ये वन छोड़ दिया, वन के बहुत नजदीक पॉइंट नाइन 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 तक रहे आप, लेकिन वो एग्जैक्ट पॉइंट आपने छोड़ दिया। और जब आपने वन पॉइंट वन रखा तब भी वन, वन पॉइंट टू रखा तब भी वन, वन पॉइंट नाइन रखा तब भी वन। तो देखो वन से लेकर के वन पॉइंट नाइन तक आप यहां पहुंचे, लेकिन जैसे टू पे पहुंचे वैसे टू को छोड़ दिया। सर्कल मतलब आप ये पॉइंट आप नहीं ले रहे हैं, टू के बिल्कुल क्लोज, क्लोजेस्ट पॉइंट है आपका, लेकिन टू नहीं है। अब जब आपने टू रखा एक्स को तो वाई क्या आया, टू आया, हम यहां पहुंच गए, ये टू यहां पहुंच गए। एक्स को टू पॉइंट वन रखा तब भी टू, टू पॉइंट नाइन तक रखा तब भी टू, तो यहां तक टू रहा, यहां तक पहुंचे, और जैसे टू पहुंचे, जैसे थ्री तक पहुंचे, ये पॉइंट छूट गया, यहां पहुंच गए, आगे पहुंचे, ये पॉइंट छूट गया, यहां पहुंच गए। इस प्रकार के सर्किल ये बनेगा यहां पर, ये ग्राफ इधर का बनेगा। इधर समझिएगा, जैसे माइनस जीरो पॉइंट वन रखा तो क्या आएगा, zero, zero minus zero point one यहां पर आता है ना, माइनस वन आएगा, माइनस जीरो मतलब जीरो आप रखेंगे, जब आप रखेंगे जीरो तो यहां पर वाई जीरो छूट जाएगा, यहां हम आ जाएंगे, ठीक, ऐसे सर्किल बनेगा। यहां पहुंचे तो कहाँ पहुंच गए, यहां पर पहुंच गए, फिर यहां पे पहुंचे, ऐसे ग्राफ बनेगा। फिर समझ, ग्राफ समझिएगा, एक्स रखा हमने जीरो तो वाई क्या आ गया, जीरो, ये पॉइंट आ गया हमारा। जैसे जीरो माइनस में जीरो पॉइंट वन रखा, जैसे जीरो पॉइंट वन रखा, zero point zero zero point zero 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 one रखा, जैसे आपने रखा वैसे क्या आ गया, माइनस वन आ गया। यानी कि ये पॉइंट जीरो छूट गया, यहां पहुंच गया, यहां पर हमने सर्किल बना दिया। माइनस का जीरो पॉइंट टू रखा तो माइनस वन, जीरो पॉइंट टू यहां पर आएगा तब माइनस वन, तो हम माइनस एक्स कुछ भी रखें वाई हमेशा क्या रहेगा, माइनस वन। और जैसे हम एक्स को माइनस वन रखेंगे वैसे ये पॉइंट छूट के हम यहां पहुंच गए, ठीक। तो इस प्रकार से ग्राफ इसका बनेगा, इसको बना लीजिएगा, ये ग्राफ है। इसके बाद बात की जाएगी कि functions क्या होते हैं, कैसे इसके क्वेश्चन लगते हैं। Okay, thank you.